hi friend, स्वागत है आप सभी का civil tech A H k channel में। फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं how to convert column beam to square foot. Friend, आज हम जानेंगे कॉलम और बीम का सेटरिंग square feet में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए फ्रेंड, आप किसी ठेकेदार को काम, बिल्डिंग का काम, जो आप घर का काम होता है फ्रेंड, कॉलम या बीम ठेके पे दे रखा है square feet के हिसाब से। तो फ्रेंड, इसको square feet पे निकाल के अपने ठेकेदार को कैसे पेमेंट करेंगे, कॉलम को square feet में निकाल के कैसे ठेकेदार को पेमेंट करेंगे, पूरा जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है फ्रेंड। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहिए फ्रेंड। तो फ्रेंड, अभी तक हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो सबसे पहले जानते हैं फ्रेंड कॉलम के बारे में, कॉलम का square feet कैसे निकाला जाता है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा कॉलम है, ये हमारा कॉलम का साइज है 12 इंची बाई 12 इंची बाई 8 इंची का। तो हमें फ्रेंड इसमें square feet निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले फ्रेंड ये 12 इंची का इधर का साइड है, तो 12 इंची का इधर का साइड हुआ, तो 12 दूनी हमारा कितना हो गया फ्रेंड 24। तो हमें ये दोनों साइड 24, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड, ये 12 ये 12, 12 दूना 24, दो साइड का हमारा हो गया 24 इंची फ्रेंड, यानी 24 इंची दो साइड का हो गया। ये 8 दूना, इधर 8 है इधर 8 है, 16 हो गया, तो इधर हो गया 16, 16 और 24 कितना हो गया फ्रेंड 40, 40 इंची हमारा ये पूरा सर्कल आ गया कॉलम का हमारा 40 इंची। अब फ्रेंड हमें क्या करना है, इस 40 इंची को हमें फीट में कन्वर्ट करना है, फीट में कन्वर्ट करना है तो हमें इसे 12 से डिवाइड करना है फ्रेंड। तो 12 से अगर डिवाइड करें फ्रेंड हमें, तो हमारा कितना आएगा, तो 12 से डिवाइड करने के फ्रेंड हमारा आ जाएगा यहाँ पे 3.33 और बहुत सारे 3 आएंगे फ्रेंड, 3.33। तो ये हमारा क्या हो गया फ्रेंड, 40 इंची जो हमारा इधर चारों तरफ से सर्कल था ये 40 इंची था, तो 40 इंची को हम फीट में कन्वर्ट किए तो फीट हमारा बना 3.33, ये हमारा फीट में कन्वर्ट हुआ फ्रेंड, 3.33 ये हमारा फीट में कन्वर्ट हो गया। तो फ्रेंड अब फीट में कन्वर्ट हो गया, ये तो हमारा चारों तरफ से कॉलम का निकल गया। अब हमारा कॉलम का हाइट लेना है फ्रेंड। एग्जाम्पल के लिए हमारा कॉलम का जो हाइट है वो 10 फीट मान के चलो, ज़्यादा भी हो सकता है, 12 फीट भी हो सकता है, 9 फीट भी, 8 फीट, जितना आप निकाल सकते हो। हम यहाँ पे लिए हैं 12 फीट, तो ये 10 फीट, सॉरी 10 फीट लिए हैं हम कॉलम का हाइट। तो अब क्या करना है हमें, 3.33 को हमें 10 से गुना करना है, 10 से गुना करना है। तो 10 से गुना करने के बाद हमारा कितना आंसर निकल के आएगा फ्रेंड, 33.33 ये हमारा फीट निकल के आया फ्रेंड। ये हमारा बन गया square feet, square feet बन गया हमारा फ्रेंड। ये बन गया हमारा square feet, ये हमारा square feet बन गया। ये हमारा column का square feet बन गया 12 इंची बाई 8 इंच। ये हमारा column है, column को 10 फीट लंबाई है, इस हिसाब से ये हमारा 33 फीट निकल गया। तो ये तो फ्रेंड हो गया column का। अब beam का कैसे निकालते हैं ये देखते हैं फ्रेंड। तो beam के निकालने के लिए फ्रेंड पहले आपको beam का साइड नापना है। Beam का जो साइड है वो कितना है। एग्जाम्पल के beam का साइड हमारा 9 इंची का साइड है, तो 9 इंची का साइड है beam का हमारा। यहाँ पे ले लिया हम 9 इंची। 9 इंची को आप 9 इंची इधर साइड है हमारा beam का, तो दोनों तरफ साइड होता है फ्रेंड, एक इधर भी साइड होता है beam का, इधर भी दोनों तरफ साइड होता है हमारा beam का। एक साइड ये हो गया, एक साइड हो गया, तो दो साइड होता है beam का। तो 9 एक तरफ है, 9 एक तरफ है, तो 9 गुनी 2 करना है हमें, 9 गुनी 2 करना है। तो 9 गुनी अगर 2 किए तो बराबर आएगा हमारा फ्रेंड 18 इंच, 18 इंच। अब क्या करना है फ्रेंड, हमें 18 इंच आ गया दोनों साइड हमारा, तो फिर से हमें इसे डिवाइड करना है फीट में, यानी 12 से डिवाइड करना है। तो 12 से अगर डिवाइड करें फ्रेंड तो आ जाएगा हमारा 1.5। ये हमारा फीट बन गया, 1.5 फीट बन गया, 1.5 फीट आ गया। तो अब क्या करना है फ्रेंड, ये तो फीट हो गया, निकल गया हमारा दोनों साइड का। और फ्रेंड आप मान लो एग्जाम्पल के लिए हमारा जो beam का साइज है वो है हमारा 20 फीट, 20 फीट हमारा साइज है, 20 फीट साइज है हमारा। तो अब क्या करना है हमें, ये जो आया हमारा निकल के 1.5 जो आया हमारा निकल के फ्रेंड, तो अब इसे हमें फिर से 20 से गुना करना है। 20 फीट जो हमारा beam का लंबाई है इसे 20 से फिर से गुना करना है। 20 से गुना करने के बाद फ्रेंड हमारा beam का जो टोटल एरिया है वो निकल के आएगा 30 फीट, 30 square feet आएगा हमारा निकल के beam का लंबाई। तो इस हिसाब से ये beam का लंबाई जोड़ा जाता है। और एक बात फ्रेंड, यही फीट अगर हम प्लिथ beam में जोड़ा जाए तो इस तरह से जोड़ा जाता है। और प्लिथ beam में नहीं जोड़ता है तो अगर छत के ऊपर का beam है तो वो स्लैब में इसका बॉटम जो होता है फ्रेंड, नीचे तो एक साइड होता है बॉटम, तो ये बॉटम का जो साइज है ये आ जाता है हमारा छत में आर पार एक बार नाप हो जाता है फ्रेंड। ये हमारा एग्जाम्पल के लिए सिलाप है, ये हमारा सिलाप, ये एक रूम का सिलाप है। ये साइड में बीम है, ये साइड में बीम है हमारा। तो फ्रेंड ये बीम एक बार स्लैब में जो स्क्वायर फीट निकाला जाता है, लंबाई ले लेता है, यहाँ से यहाँ का लंबाई ले लेता है, फिर यहाँ से यहाँ से लंबाई लेकर फिर स्क्वायर फीट निकाला जाता है। अगर छत का भी आपका स्क्वायर फीट जानना है फ्रेंड, छत का स्क्वायर फीट कैसे निकालता है, तो हमें कमेंट में लिखें, हम कोशिश करेंगे छत का भी आपको वीडियो बनाएं। तो इसी प्रकार से फ्रेंड ये निकाला जाता है। पहले कॉलम को चारों साइड गोलाई में आपको इंच में बनाना है। जैसे हमने बनाया फ्रेंड 12 दूने 24 इंच हो गए, 8 दूना 16 इंच, 16 इंच को फिर से आपको डिवाइड करना है, 12 इंच से फीट में कन्वर्ट करना है। तो 3.33 आ गया हमारा फीट में। फिर लंबाई लेना है फ्रेंड, बीम का लंबाई जितना भी आपका लंबाई है लंबाई लेना है। लंबाई हमारा एग्जांपल के लिए 10 फीट लिया था, तो हमने यहाँ पे 10 फीट लिया है। 10 को 3.33 से हमने गुना किया 10 को, 3.33.33 आया है हमारा square feet. Square feet ये ऐसे निकल गया, बीम का ऐसे निकलता है फ्रेंड। तो फ्रेंड आशा करते हैं वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चलते हैं फ्रेंड, वीडियो पूरा देखने के लिए फ्रेंड धन्यवाद। आशा करते हैं ऐसे वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए फ्रेंड धन्यवाद।